हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। सो आज की स्टूडेंट में बताने वाला हूँ semester 4 history general का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चाहे आप बीबीयू से हो या बीबीएमक्यू से या तो फिर और भी अदर्स यूनिवर्सिटी से हो, तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है history general का, ठीक है। तो हम चलते हैं, आप सभी को बताते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसमें से हम कुछ सॉल्यूशन भी बता दिए हैं जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिसका सॉल्यूशन नहीं करवाएं वो हम आज प्रयास करेंगे, करा देंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है प्लासी युद्ध के कारण एवं परिणामों का महत्व का वर्णन करें। ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पढ़ के ही जाना है। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि बक्सर के युद्ध के कारण एवं परिणामों का वर्णन करें, ठीक है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको पढ़ के जाना है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है हैदर अली के जीवन चरित्र एवं उपलब्धियों का वर्णन करें, ठीक है। जो तीसरा क्वेश्चन है वो हैदर अली के जीवन चरित्र के बारे में आपको पूछा जाएगा, तो ये भी आपको पढ़ करके जाना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन नंबर चौथा, ये टीपू सुल्तान एवं अंग्रेजों के संबंधों की विवेचना करें। ये आपको नहीं पढ़ के पढ़ना है, ठीक है। टाइम अगर है आपके पास तो पढ़ सकते हो, बट आपको ये नहीं पढ़ना है। बाकी आपको पहला पढ़ करके जाना है निश्चित तौर पे, दूसरा पढ़ के जाना है, तीसरा पढ़ के जाना है, ठीक है। बाकी चौथा भी आपको छोड़ देना है, ठीक है। और इनमें से कुछ का आंसर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जा करके देख सकते हो। बाकी का जो नहीं मिलेगा वो मैं आप लोगों को करवा दूंगा, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करना पड़ेगा मेरे नंबर पे। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच में यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों को अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के कारणों की व्याख्या करें। ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह वाला पढ़ के ही जाना है। क्वेश्चन नंबर छठा, asahyog aandolan के कारणों की व्याख्या करें। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको पढ़ के जाना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन करें या तो फिर उन्नीस सौ तीस के सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन करें। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें मैंने डबल टिकट ट्रिपल टिकट इसलिए नहीं किया क्योंकि सब इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। और एक आपको पढ़ के जाना है आठवां, डॉल लॉर्ड डलहौजी का हड़प नीति का वर्णन करें, ठीक है। तो ये आठवां भी जो है वो इंपॉर्टेंट लग रहा है, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी वाला। तो इस टाइप से आपको सारा पढ़ करके जाना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें मैंने टिकट नहीं लगाया, तो आपको बस इतना ही काम करना है कि जितना मैंने दिया आपको पढ़ लेना है। बाकी मैं कुछ करवा दिया हूँ, कुछ करवा दूंगा, सिर्फ क्वेश्चन नंबर फोर को छोड़ करके, ठीक है। तो ये।